दोस्तों, स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने YouTube channel Ramneer classes में। कक्षा दसवीं की गणित की आज की वर्कशीट आई है। आज की दिनांक है चार अक्टूबर 2021 और अध्याय है तीसरा। टॉपिक है दो चर वाले रेखिक समीकरण युग्म पार्ट दस और ग्यारह। विद्यार्थी का नाम, विद्यालय का नाम अवश्य लिखें। यहाँ पर इस वर्कशीट में क्वेश्चन दिए गए हैं, देखिए एक, दो, तीन और चार। चार ही प्रश्न है, चार सवाल हैं, चारों सवालों को सही से उत्तर बताऊंगी। वीडियो को पूरा देखिएगा, लाइक कीजिएगा, दोस्तों का शेयर कीजिएगा और चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। क्वेश्चन नंबर एक देखिए, विलोपन विधि द्वारा निम्न रेखित समीकरण युग्म को हल कीजिए। दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर तेरह और चार एक्स प्लस पाँच वाई बराबर तेईस। इसको हल करेंगे। देखिए बिल्कुल साफ सुथरा हल करके आई हूँ मैं। सबसे पहले आपको लिखना है दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर तेरह समीकरण नंबर एक, चार एक्स प्लस पाँच वाई बराबर तेईस समीकरण नंबर दो। समीकरण एक को दो से गुणा करने पर चार एक्स प्लस छः वाई बराबर छब्बीस हो जाएगा। यहाँ पर मतलब समीकरण नंबर एक है, इसमें दो का गुणा करेंगे दो यहाँ पर, ठीक है, दो का गुणा दो दूनी चार एक्स और दो तिया छः वाई और तेरह दूनी छब्बीस हो जाएगा यहाँ पर। तो यहाँ पर लिखना है समीकरण नंबर तीन। अब क्या करना है, देखिए समीकरण नंबर तीन में से दो को घटाने पर, यानी कि ये तीन है और ये दो है, इनको आपस में हम घटाएंगे। जैसे आप घटाना जानते हैं, जब हम घटाते तो नीचे की संख्या के चिन्ह बदल जाते हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, चार एक प्लस का एक माइनस का चार हट जाएगा, तो ये छः में से पाँच गया तो एक वाई हो जाएगा, यहाँ पर वाई बराबर हो जाएगा छब्बीस में से तेईस गए तो तीन, वाई बराबर यहाँ पर तीन उत्तर आ जाएगा। तो y का मान हम क्या करेंगे, समीकरण एक में प्रतिस्थापित करेंगे। समीकरण एक क्या थी, दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर तेरह। तो यहाँ पर दो एक्स, देखिए दो एक्स की जगह दो एक्स लिखेंगे, वाई की जगह तीन लिख देंगे बराबर तेरह। तो दो एक्स प्लस नौ बराबर तेरह, दो एक्स बराबर हो जाएगा तेरह माइनस नौ, दो एक्स बराबर चार और एक्स का मान हो जाएगा दो, चार बटा दो। तो यहाँ पर एक्स का मान दो और वाई का मान हमने तीन निकाला है, ये हमारा उत्तर बिल्कुल सही आ गया है। ठीक है, ये हो गया क्वेश्चन नंबर एक। दूसरा क्वेश्चन देखिए, दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर ग्यारह और दो एक्स माइनस चार वाई बराबर माइनस के चौबीस को विलोपन विधि से हल कीजिए। तो यहाँ पर देखेंगे दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर ग्यारह समीकरण नंबर एक और दो एक्स माइनस चार वाई बराबर माइनस के चौबीस समीकरण नंबर दो। समीकरण एक में से दो को घटाने पर, अब यहाँ घटाएंगे देखिए क्या हो जाएगा, चिन्ह बदल जाएंगे, दोनों को घटाएंगे तो, तो ये हो जाएगा सात वाई बराबर पैंतीस। अब सात वाई बराबर पैंतीस है तो वाई बराबर कितना हो जाएगा, पैंतीस बटे सात, तो पाँच आ जाएगा, वाई बराबर पाँच। अब वाई का मान हम रखेंगे समीकरण एक में। समीकरण एक हमारी थी दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर ग्यारह, तो समीकरण एक में वाई का मान रखने पर दो एक्स प्लस तीन गुणा पाँच बराबर ग्यारह हो जाएगा, दो एक्स प्लस पंद्रह बराबर ग्यारह, दो एक्स बराबर हो जाएगा ग्यारह माइनस पंद्रह, तो दो एक्स बराबर हो जाएगा माइनस के चार, एक्स बराबर हो जाएगा माइनस के चार बटा दो बराबर माइनस के दो। तो एक्स का मान माइनस दो और वाई का मान पाँच उत्तर आ जाएगा। ये हमारा बिल्कुल सही उत्तर आया है। ठीक है, दो प्रश्न हो गए हैं। चलिए देखें एक तीसरा प्रश्न।
तीसरे प्रश्न को पढ़ते हैं। दो संख्याओं का अंतर छब्बीस है, एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है, उन्हें ज्ञात कीजिए विलोपन विधि से। तो चलिए देखते हैं इसका हल। यहाँ पर आपको देखना है, देखिए माना कि दो संख्याएं x और y है। पहली शर्त के अनुसार x minus Y बराबर छब्बीस, समीकरण नंबर एक लिखना है इसको। दूसरी शर्त के अनुसार x बराबर तीन वाई बराबर समीकरण नंबर दो हो जाएगा, या हम इसको लिख सकते हैं x minus तीन वाई बराबर ज़ीरो, इसको समीकरण नंबर तीन लिख दीजिए। फिर समीकरण एक में से तीन को घटाने पर यह हो जाएगा x minus Y बराबर छब्बीस और x minus तीन वाई बराबर ज़ीरो, इसको हम घटा देंगे तो हमारा उत्तर आएगा दो वाई बराबर छब्बीस। तो y बराबर हो जाएगा छब्बीस बटा दो, y बराबर आ जाएगा हमारा तेरह। ठीक है, अब y का मान हमारे पास आ गया, तो y का मान हम कहाँ रखेंगे, समीकरण नंबर एक में, x minus Y बराबर छब्बीस में। तो x minus Y का मान तेरह था, x minus तेरह बराबर छब्बीस, x बराबर हो जाएगा छब्बीस प्लस तेरह, x बराबर हो जाएगा थर्टी नाइन, तो यहाँ पर x का मान हो जाएगा उनचालीस और y का मान हो जाएगा तेरह। ये बिल्कुल सही उत्तर है। तो तीन प्रश्न कर लिए हैं। देखिए चौथा प्रश्न क्या है, चौथा प्रश्न है पाँच वर्ष बाद जेकब की आयु उसके पुत्र की आयु की तीन गुनी हो जाएगी। पाँच वर्ष पूर्व जेकब की आयु उसके पुत्र की आयु की सात गुनी थी, उनकी वर्तमान आयु क्या है? विलोपन विधि से निकालना है इसको भी। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर चार का आंसर, माना कि जेकब की वर्तमान आयु एक्स वर्ष और जेकब के पुत्र की वर्तमान आयु बराबर वाई वर्ष। पाँच वर्ष पश्चात क्या होगी, दोनों की आयु में पाँच वर्ष जुड़ जाएंगे, तो जे पाँच वर्ष पश्चात जेकब की आयु हो जाएगी एक्स प्लस पाँच और पुत्र की आयु हो जाएगी एक्स प्लस पाँच, सॉरी वाई प्लस पाँच। तो पहली शर्त क्या थी, पहली शर्त आपको प्रश्न देखना है, तीन गुनी हो जाएगी। क्या था प्रश्न को पढ़ना दोबारा कि पाँच वर्ष बाद जेकब की आयु उसकी पुत्र की आयु की तीन गुनी हो जाएगी। तो पाँच वर्ष बाद आयु क्या थी, एक्स प्लस पाँच और वाई प्लस पाँच, तो तीन गुनी हो जाएगी, यानी कि आगे तीन लगाएंगे, यानी कि एक्स प्लस पाँच बराबर तीन गुणा वाई प्लस पाँच हो जाएगा। फिर हम करेंगे एक्स प्लस पाँच बराबर three y plus fifteen, x minus three y is equal to ten, ये आ जाएगी हमारी समीकरण नंबर एक। इसको समीकरण नंबर एक लिखना है। आगे दूसरी शर्त क्या थी कि पाँच वर्ष पूर्व जेकब की आयु उसके पुत्र की आयु की सात गुनी थी। तो पाँच वर्ष पूर्व, इसको आपको पहले लिख सकते हैं, देखिए मैंने ब्रैकेट में लिखा है यहाँ पर, इसको आपको यहाँ पहले भी यहाँ पर भी लिख सकते हैं कि पाँच वर्ष पूर्व जेकब की आयु एक्स माइनस पाँच, और देखिए जैसे बाद के लिए हमने प्लस प्लस पाँच किया तो पहले के लिए माइनस पाँच करना होगा, पुत्र की आयु हो जाएगी वाई माइनस पाँच। तो यहाँ पर आपको लिखना है, दूसरी शर्त क्या थी कि जेकब की आयु उसके पुत्र की आयु की सात गुनी थी, तो x minus पाँच बराबर सात गुणा वाई माइनस पाँच, तो x minus पाँच बराबर सात वाई माइनस पैंतीस, एक्स माइनस सात वाई बराबर माइनस के तीस। ये हमारा समीकरण नंबर दो आपको लिखनी है। अब क्या करना है, समीकरण एक और दो को घटाएंगे तो x minus तीन वाई बराबर दस और y minus सात वाई बराबर माइनस के तीस को घटाएंगे तो हमारा उत्तर आएगा चार वाई बराबर चालीस, वाई बराबर चालीस बटे चार तो y बराबर दस हो जाएगा। तो y का मान समीकरण एक में रखेंगे तो x minus तीस बराबर दस देखिए x minus तीस बराबर दस, एक्स बराबर दस प्लस तीस, एक्स बराबर हो जाएगा चालीस, तो जेकब की आयु चालीस वर्ष और पुत्र की आयु दस वर्ष, उत्तर आ जाएगा ये। बिल्कुल सही सही मैंने चारों सवाल बताए हैं। आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, दोस्तों का शेयर करें और कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं, मैं आपकी पूरी पूरी मदद करूंगी आपकी प्रॉब्लम को हल करने में। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक इजाज़त दीजिए, धन्यवाद।